हेलो फ्रेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आरोग्य मंत्रा में फोर हेल्थ एंड लाइफ इस्टैल दोस्तों, इस बात में कोई संदेह नहीं है कि खूपसूर्ती भोतमाईने रखती है सबी यह चाते हैं कि उनकी त्वचा खूपसूरत हो चहरा, गोरा, ब्राइट और खिला-खिला नजराए त्वचा यदि सुंदर हो तो व्यक्तित्व में निखार आता है त्वचा ही एक ऐसा माध्यम है जहां से सबसे पहले सुंदर्ता की पहिचान होती है और सुंदर्ता को बनाए रखने के लिए त्वचा बहुत बड़ी भूमी का निबाती है यदि त्वचा गोरी और चमकदार हो तो उस व्यक्ति को खूपसूरत और आकरशक माना जाता है किन्तु कई बार उम्र के बढ़ने, तनाव, अस्वस्त जीवन से ली यथा दुम्रपान, सराबिया, नसिले पदार्थों का सेवन तथा प्रदूशन से त्वचा के निखार में कमी आने लगती है इसकिन डल, मुर्जाई और बेजान सी हो जाती है ज़्यादा तर लोग इन समश्यों से निजात पाने के लिए बाजार में मिलने वाले महंगे और केमिकल युक्त ब्यूटी प्रोडेक्ट्स का इस्तमाल करने लग जाते है यदि आप भी ऐसा कर रहे हैं तो रुक जाईए और इनका इस्तमाल बंद कर दीजे क्योंकि केमिकल्स वाले ये प्रोडेक्ट्स आपकी स्किन को काफी नुक्सान पहुंचा सकते हैं ये उत्पाद आपको बाहर से खूपसूरत और जवान तो बना देते हैं लेकिन अंदर से आपकी खूपसूरती को खत्म कर रहे होते हैं इन chemical उत्पादों को इस्तमाल करने के बजाए घर की गुनकारी सामग्रियों का उप्योग करके बहुत ही आसान और natural तरीके से अपनी त्वचा और चहरे को खुबसूरत तथा बेदाग बना सकते हैं तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके चहरे को फेयर, वाइट, बेदाग बनाने वाले घरेलू नुस्के के बारे में जो न सिर्फ आपके चहरे पर निखार लाएगा बलकि आपकी त्वचा की डैड सेल को रिमू कर उसे खुबसूरत और गोरा भी बनाएगा लगातार तीन दिन के इस्तमाल से आपकी त्वचा की ऐसी रंगत निखर का सामने आएगी कि आप खुद दंग रह जाओगे तो दोस्तों शुरू करते हैं हमारे चमत कारिक नुष्के के बारे में उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे यूट्यूब चैनल आरोग्या मंत्रा को सब्सक्राइब करें दोस्तों इस नुष्के को बनाने के लिए आपको 6 चीजों की जरूरत पड़ेगी पहली चीज है एलोवेरा जेल दो चमत इसमें विटामिन्स, मिनरल्स और एमिनो एसीड पाए जाते हैं इसके अलावा इसमें पोसक तत्व भी होते हैं जो चहर को नैच्यूरल ग्लो देते हैं और तवचा के योवन को बरकरार रखने में मददगार हैं दो चमच मुल्तानी मिटी इंगलिस में इसे फुलर्स अर्थ कहते हैं इसमें मैगनीशियम, सोडियम और कैल्सियम जैसे दातू के अणू होते हैं इसके अलावा इसमें कई प्रकार के खनीज भी होते हैं जिसके कारण यह तवचा से गंदगी निकालने के साथ साथ किसी भ दो मुल्तानी मिटी आपको बारीक पिसी ही लेनी है आदा चमच हल्दी पाउडर दोस्तो हल्दी का इस्तमाल ओली सकिन की समश्या से छुटकारा दिलाती है साथ ही यह सकिन से कील मुहासों की समश्या और पुराने डाग डबो को भी दूर करती है दो चमच बेसन बेसन यह मुहासो को बढ़ने से रोगता है और एंटी प्विंपल क्लिंजर की तरह काम करता है। 6-7 चमच गुलाब जल अपने एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी इंफ्लामेंटरी गुनों की कारण गुलाब जल तवचा में ताकर्तिक निखार लाता है। अतिरिक्ट तेल को मिटाने के साथ मुहासो को दूर करता है और इसकिन सेल्स को मजबूत कर तवचा में निखार लाता है। पेश्ट बना ले और तब तक चमच से अच्छी तरह मिला ले जब तक कि ये सबी चीजें आपस में न मिल जाएं। दोस्तों अब आपका फेस्ट पर तयार है। इसके इस्तमाल का तरीका सबसे पहले साधे पानी से अपने हाथ और चहरे को साफ कर ले। फिर दो चमच दूद लेकर उसमें कॉटन बॉल्स दुबा कर अपने चहरे और हाथों को साफ कर ले। फिर साफ कपड़े या टीश्यू पेपर से चहरे और हाथों को साफ करे। अब इस तैयार फेस पेक को अपने चहरे और हाथों पर लगा ले। इसे 20 मिनट तक ऐसे ही लगा रहने दे फिठंडे पानी से दो ले। दोस्तों चहरे को पानी से दोने के बाद आप महसूस करेंगे कि आपका चहरा सुन्दर, मुलायम और गोरा हो गया है। और लगातार तिन दिन तक इस नुस्के का प्रियोग करने से आपके चहरे के निखार में बेतासा ब्रदी होगी और चहरे का कालापन, कील मुहासे और जुर्यां दूर होगी, साथ ही आपकी त्वचा बोरी और चमकदार हो जाएगी। दोस्तों आसा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और शेयर करें और इसी तरह के और वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल आरोग्या मंत्रा को सब्सक्राइब करें।